नमस्कार, आप देख रहे हैं Tejas 24 News और मैं हूं आपके साथ ज्योति कनौजिया। आइए अब नजर डालते हैं खबर की ओर।
मेरठ मंदिर के नाम को करते हैं बदनाम और मंदिर के नाम पर सरकारी जमीन पर करते हैं कब्जा। मेरठ माधोपुर के गेट पर हनुमान मंदिर में, जो कि अंदर शनिदेव का भी मंदिर है, वहां के महंत तारकेश्वर जीटू के द्वारा पहले तो सरकारी जमीन जाने की ग्रीन बेल्ट पर आश्रम के नाम पर कब्जा कर लिया गया और फिर वहां पर पहले तो गौशाला के नाम पर कमिश्नर से अनुमति मांग ली गई कि इसमें हम गौशाला खोलेंगे, लेकिन गौशाला खोलने की जगह पर वहां रातों रात दुकान का निर्माण हो गया, जो कि नगर निगम और आवास विकास परिषद होती है। इसकी जिम्मेदारी अगर ग्रीन बेल्ट माना जाए तो नगर निगम है। भारतवर्ष के अंदर कोरोना महामारी में भी भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। साथ ही नगर निगम व आवास विकास सुविधा शुल्क लेकर करा रहे हैं। सरकारी जमीन पर अवैध दुकानों का निर्माण, जो कि करोड़ों रुपए की संपत्ति है, और सूत्रों से बताया जा रहा है कि इन दुकानों का सौदा करा दिया गया है, जिनकी कीमत लगभग 20 लाख लगाई गई है। आज हिंदू संगठनों ने इस पर होम ऑब्जेक्शन उठाया, लेकिन आवास विकास परिषद के अधिकारी व नगर निगम के अधिकारी कुंभकर्ण की नींद सोए हुए हैं और भारत के अंदर दुखद घटना चल रही है। कोरोना रुकने का नाम नहीं ले रहा। यह महामारी पता नहीं कितनों की जान ले चुकी है और अधिकारी अपनी जेब गर्म करने में लगे हुए हैं। इसलिए दुकानों पर रात को काम चालू होता है। किसी भी समय रात को इन दुकानों पर शटर लग जाता है और आवास विकास परिषद व नगर निगम का भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है।
ऐसी ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें Tejas 24 News.